So hello everyone, welcome back to our channel Coding Crane. So the next question of topic array is find duplicate in an array of n plus 1 integers. अब ये जो क्वेश्चन है ये लीट कोड में है, अगर आपने साइन इन नहीं किया होगा तो आपको पहले लॉगिन वगैरह कर लेना है। उसके बाद ये टू एट्टी सेवेंथ क्वेश्चन नंबर है। तो इसमें बहुत सिंपल क्वेश्चन है। इसमें हम लोगों को क्या गिवन है, एक एरे गिवन है और इसमें गिवन है कि इस एरे में कोई एक ही वैल्यू होगी जो duplicate होगी। ओके, अब हमको बस रिटर्न करना है कि वो duplicate वैल्यू कौन सी है। तो one two one three four two comma two, अब इसमें दो बार कौन सी वैल्यू आई, टू, तो हम लोग टू को रिटर्न कर देंगे। इस वाले में कौन सी वैल्यू duplicate है, थ्री, तो हम लोगों ने थ्री को रिटर्न कर दिया। ओके, अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक मेथड ये है कि सबसे पहले हमने इसको सॉर्ट कर लिया। ओके, सॉर्ट, अब जैसे यहाँ पे मैं लिख देती हूँ one three one three four two two, ये हम लोगों को एरे गिवन है। ओके, अब सबसे पहले हमने इसको जब सॉर्ट किया क्या होगा, one comma two comma two comma three comma four. Okay, अब हम लोग क्या कंपेयर करेंगे, कंपैरिजन करेंगे दो दो वैल्यूज़ को। पहले इन दोनों को कंपेयर किया, अगर ये दोनों इक्वल हैं तो हम लोग रिटर्न कर देंगे कि वही वैल्यू duplicate. अब जैसे सपोज करो ये इक्वल नहीं है तो हम लोग इसको छोड़ देंगे, हम लोग नेक्स्ट केस करेंगे। ये दोनों इक्वल हो गई तो इसमें क्या होगा, अगर ये दोनों इक्वल है तो हम लोग रिटर्न कर देंगे वो वाली वैल्यू। ओके, अब हमने सबसे पहले सॉर्ट किया, सॉर्ट आपको ये पता चल गया कि हमने क्यों रिटर्न सॉर्ट किया, क्योंकि हम लोगों ने दो वैल्यूज़ को कंपेयर करना है। अब उसके बाद हमने एक length n is equal to length निकाल ली कि इसकी कितनी लेंथ है, मतलब कितने एलिमेंट्स हैं, तो इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, n is equal to five. और हमने ये क्यों निकाला, क्योंकि हम लोगों ने वन से स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट करके एंड तक जाना है। ओके, अब यहाँ पे मेन पॉइंट है कि हमने यहाँ पे वन से क्यों स्टार्ट किया। वन से हमने इसीलिए स्टार्ट किया क्योंकि हम लोगों ने इस वैल्यू को कंपेयर करना है इससे, वन को करना है टू से। ओके, तो हमने टू से स्टार्ट किया और ये जो वैल्यू है नम्स, उसके अंदर आई, आई मतलब जो ये वन है, तो वन पे क्या है, ये हमारा टू आएगा। तो इसको हम लोग कंपेयर करेंगे इसकी पिछली वैल्यूज से, तो हमने क्या लिख दिया, आई माइनस वन। ओके, यहाँ पे देखो आई हमारा क्या है, वन, तो नम्स ऑफ वन, और यहाँ पे आई वन माइनस वन क्या हो गया, zero. So nums of zero मतलब कि वन को हमने कंपेयर किया टू से, तो इसलिए हमने टू से स्टार्ट किया कि हम लोग उसकी पिछली वैल्यू को उसके संग कंपेयर करेंगे। तो अगर तो ये दोनों वैल्यूज़ इक्वल हो गई तो हम लोग रिटर्न कर देंगे वही वाली वैल्यू। ओके, और अगर ये इक्वल नहीं है, जैसे सपोज करो, मैं एक बार फिर से बना देती हूँ यहाँ पे, One one comma two comma two comma three comma four. Okay, अब हमने इसको कंपेयर किया, ये इक्वल नहीं है, मतलब वो इफ़ वाले ब्लॉक के अंदर नहीं आएंगी, तो फिर नेक्स्ट दोबारा यहाँ पे आ जाएगा कंप्यूटर। अब कंप्यूटर इसको और इसको कंपेयर करेगा। अब यहाँ पे ये दोनों इक्वल आ गई, ये इक्वल आ गए तो वो रिटर्न कर देगा यही वाली वैल्यू। तो यहाँ पे हमारा इसलिए टू जो है वो प्रिंट हो गया। ओके, ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बस यहाँ पे ये ध्यान रखना कि सबसे पहले आपने सॉर्ट करना है। सॉर्ट करोगे तभी हमको पता चलेगा कि वो दोनों कोई वैल्यू सेम है कि नहीं। अगर आप इसमें सॉर्ट करो या इस वाली वैल्यू में अगर आप सॉर्ट करोगे तो आपको नहीं पता चलेगा। ओके, तो अगर हम लोग इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी O of O of N log N, N into log N. ये क्यों आई, क्यों आई है? क्योंकि यहाँ पे हमने सॉर्टिंग का यूज़ किया है, और सॉर्टिंग हमेशा याद रखना कि सॉर्टिंग की हमेशा एन लॉग एन ही होती है टाइम, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। ओके, और फॉर लूप की एन हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या होगा, N log N plus plus N, तो ये क्या इक्वल टू हो जाएगा, equal to N log N हो जाएगी। ओके, तो इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो ये आ जाएगी। ठीक है, अगर आप इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। Okay, thank you.